हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के पेज नंबर 218 के इंटेक्स क्वेश्चन से रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Why does the cord of electric heater not glow? यानी कि एक electric heater है, उसका जो cord होता है, उसका जो वायर के फॉर्म में हम लोग समझ सकते हैं, वो glow नहीं करता। While the heating element does, जबकि heating element जो होता है हीटर का, वो क्या करता है, हमें एक जलता हुआ नजर आता है, glow करता हुआ नजर आता है। जैसे हीटर में सिंपल फॉर्म में क्या होता है कि कुछ देर के बाद देखते हो कि रेड कलर का सारा का सारा वो रेड कलर में वो कन्वर्ट हो जाता है, वो हीट हो जाता है, glow हो जाता है। बट उसका वायर तो glow नहीं होता ना, cord glow नहीं करता। रीजन बताना है आपको। तो सिंपल फॉर्म में जो heating element होता है वो नाइक्रोम का बना होता है, और नाइक्रोम एक क्या है, एलॉय है। और एलॉय क्या करता है कि उसका रेजिस्टेंस जो होता है बहुत ज़्यादा हाई होता है, या दूसरे फॉर्म में बोल सकते हो कि रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा हाई होता है, जिसके कारण वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा क्या करता है, करंट को बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस जो है वो प्रोड्यूस करता है। बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस प्रोड्यूस होने के कारण वो धीरे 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 हीट अपने अंदर कंज्यूम करता है और glow होना स्टार्ट होता है। जबकि जो cord होता है वो कॉपर का बना होता है, तो सिंपल फॉर्म में वो क्या करता है, उसका रेसिस्टेंस हाई नहीं होता बल्कि बहुत कम होता है, इसलिए वो glow नहीं करता। तो सिंपल फॉर्म में इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं। The heating element of an electric heater is made up of an alloy, है ना, किससे मिलकर बना है, एलॉय से मिलकर बना होता है, जैसे नाइक्रोम हो गया, ठीक है, which has high resistance, whereas the cord is made up of the copper metal which is very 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 low resistance, जिसका बहुत लो रेसिस्टेंस होता है, जो अभी हमने कुछ देर के बाद पहले डिस्कस किया था। The heating element of electric heater is made up of nichrome glow because it is red hot due to the large amount of heat produced on passing current, है ना, क्योंकि वो large amount of heat produce करता है, जिसका रेसिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा ना, वो उतना ही ज़्यादा हमें क्या देखते हुए हीट प्रोड्यूस करता हुआ हमें नजर आएगा। On the other hand the connecting cord of the electric heater made up of the copper does not glow because negligible heat is produced in it, ठीक है, क्योंकि वहां पर नेग्लिजिबल हीट प्रोड्यूस होगा और नेग्लिजिबल हीट प्रोड्यूस होगा तो फिर वो glow कैसे करेगा। तो सिंपल फॉर्म में इसका हमारा ये आंसर हो गया। आते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन जो है वो आपको सॉल्व करने वाला क्वेश्चन है, तो एकदम आराम से आप देखोगे कि कैसे ये सॉल्व होगा, ठीक है। देखो क्या है, कंप्यूट द हीट जनरेटेड, है ना, while transferring Nine nine thousand sorry 96,000 coulomb of charge in one hour through a potential difference of 50 watt. यानी कि हमें क्या क्या दिया हुआ है सबसे पहले उसको लिख लेते हैं, फिर तो हम लोग सॉल्व आराम से कर सकते हैं। हमें पोटेंशियल डिफरेंस भी दिया हुआ है, कितना दिया है, दैट इज 50 वोल्ट, ये हमें दिया हुआ है। उसके साथ साथ चार्ज हमें दिया हुआ है, कितना है, that is nine ninety six thousand है ना, तो 96,000 इतना coulomb चार्ज हमें दिया हुआ है। टाइम भी दिया हुआ हमें, टाइम किसमें दिया हुआ है, आर में दिया है, और कितना बोला है 1 आवर, और 1 आवर में सबको पता है कि कितने सेकेंड्स होते हैं, तो ये होता है 3600 सेकेंड्स, है ना, 60 into sixty that is 3600 seconds ये हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक? नहीं सर, हमें यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें निकालना क्या है उसको भी हम लोग लिखते चलते हैं। हमें चाहिए हीट। हीट का ना दो तीन फॉर्मूला आपने पढ़ रखा है। एक फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी, ये आपने फॉर्मूला पढ़ रखा है, ठीक है, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। फिर उसी के फॉर्म में एक और फॉर्मूला होता है that is H equals to V I T, ये भी फॉर्मूला आपने पढ़ रखा है। आपके पास वी जो है वो गिवन है, टी भी आपके पास गिवन है, बस आई किसी तरीके से अगर निकल जाए ना तो हमारा सारा का सारा काम जो है वो बन जाएगा। तो चलो आई का वैल्यू हम लोग सबसे पहले यहां पर फाइंड आउट कर लेते हैं। तो now, now I equals to, I equals to formula क्या होता है सर, क्यू बाई टी होता है, पढ़ रखा है ना स्टार्टिंग में ही था चैप्टर के, I equals to Q by T. Q का वैल्यू कितना है सर, 96,000 हमें देखने को मिल रहा है, डिवाइडेड बाई टी का वैल्यू कितना है, सेकेंड्स में होना चाहिए 3600, इतना हमें देखने को मिल रहा है। दो जीरो से दो जीरो हमारा सिंपल फॉर्म में क्या हो गया, यहाँ पर कैंसिल हो गया। 6 के टेबल में ये 6 टाइम्स में आएगा और 6 के टेबल में ये आ जाएगा 160 टाइम्स में, फिर 2 के टेबल में ये आ जाएगा 3 टाइम्स में, और फिर ये 2 के टेबल में आ जाएगा कितने टाइम्स में, दैट इज 80 टाइम्स में। कितने टाइम्स में, 80 टाइम्स में ये हमें सिंपल फॉर्म में देखने को मिलेगा। तो क्या इसी वैल्यू को हम लोग डायरेक्ट यहां पर पुट कर लें, ठीक है, इसी वैल्यू को थर्ड कितना आया है, 80 था ना, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ 80 बाई 3, ठीक है। तो आ जाओ, आई का वैल्यू हमारे पास कितना आया, आई का वैल्यू हमारे पास आया है 80 by 3 ampere, 80 by 3 ampere. क्या यही आई के वैल्यू को हम लोग यहाँ पर पुट करके बना सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल हम लोग बना सकते हैं। तो चलो बनाते हैं। V का वैल्यू बताओ कितना है, V का वैल्यू सर है 50, अभी तो हमने देखा था आई का वैल्यू कितना है, तो आया था एट्टी बाई थ्री, ठीक है, इंटू टी का वैल्यू कितना था, तो टी का वैल्यू है सर थर्टी सिक्स हंड्रेड, कितना है थर्टी सिक्स हंड्रेड। थ्री के टेबल से अगर इसको आप कैंसिल कर दो तो ये आ जाएगा कितना, ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। तो सबसे पहले जीरो को रख लिया जाए क्या, तो एक दो तीन चार, चार जीरो है तो into ten to the power four, जो भी नंबर होगा into ten to the power four तो पक्का होगा, ठीक है। एट फाइव जा कितना होता है फोर्टी, फोर्टी इंटू कितना ट्वेल्व, फोर्टी इंटू कितना ट्वेल्व, एट फोर जा फोर्टी एट है ना, फोर्टी एट यानी four eighty into ten to the power four. अगर पॉइंट को दो डिजिट शिफ्ट किया जाए तो ये हो जाएगा four point eight zero into ten to the power six. इतना क्या, क्योंकि हीट है तो इतना joule, and that is the right answer of this answer of this question, ठीक है। अगर आप सिंपल फॉर्म में ये फॉर्मूला आप लगा दो ना, ये फॉर्मूला आप लगा दो ना, तो ये फॉर्मूले से आप सिंपल तरीके से पता कर सकते हो। क्यों? क्योंकि वी आपके पास है, टी आपके पास है। अगर एक तर, किसी तरीके से आपने आई फाइंड आउट कर लिया, और क्योंकि आई का फॉर्मूला हमें पता था क्यू बाई टी होता है ना, तो हमने सिंपल फॉर्म में इसे फाइंड आउट कर लिया, ठीक है, जो कि कितना आया 4.80। आप लिखना चाहो तो 4.8 भी लिख सकते हो, 4.8 point eight into ten to the power six joule, ठीक है। आई होप कि ये क्वेश्चंस भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। आगे चलें, अगले क्वेश्चंस पे मूव करें। आ जाओ, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमें दिया गया है that is an electric iron of resistance. अच्छा, इस बार हमें रेसिस्टेंस गिवन है, ठीक है, हमें आर गिवन है। आर कितना गिवन है सर, तो ये हमें गिवन है 20 ओम, ठीक है, अच्छी बात है। टेक्स अ करंट ऑफ इतना, आई भी गिवन है हमें, कितना गिवन है 5 एम्पियर, ठीक है। अगर आप एक बार क्वेश्चंस को लिख लेते हो ना कि क्या क्या गिवन है तो आराम से आप इसे बता सकते हो। कैलकुलेट द हीट, हमें क्या फाइंड आउट करना है, हीट फाइंड आउट करना है। टाइम हमें दिया हुआ है कितना, 30 सेकेंड, यानी 30 सेकेंड में कितना हीट प्रोड्यूस होता है इसके बारे में हमें बताया गया है। तो हीट हमें फाइंड आउट करना है, तो H इक्वल्स टू अगेन हम लोग फॉर्मूला जानते हैं क्या, आई स्क्वायर आर टी, है ना, आई स्क्वायर आर टी, ये हम लोग फॉर्मूला जानते हैं। सारा वैल्यू तो हमारे पास है, है ना, सारा वैल्यू हमारे पास है। क्या ही सिंपल क्वेश्चन था भाई ये। आई का वैल्यू बता दो कितना है, 5, तो 5 का हम लोग क्या कर देंगे स्क्वायर इंटू इंटू आर का वैल्यू कितना है 20, इंटू टी का वैल्यू कितना है 30, ठीक है। 5 का square twenty five into twenty into thirty कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 600। कितना हो जाएगा सिंपल फॉर्म में, ये हो जाएगा six hundred. Twelve five, twenty five six जा कितना हो गया, दैट इज वन फिफ्टी और डबल जीरो। अगर आप लिखना चाहो तो इतना जूल आंसर लिख सकते हो। अगर आप चाहते हो कि नहीं हम तो into ten to the power में लिखना चाहते हैं, तो फिर उस केस में आप लिख दो 1.5, है ना, अब उतना भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। One point five into ten to the power कितना, एक दो तीन चार, है ना, ten to the power four इतना क्या joule, and that is the right answer of this question. I hope कि ये क्वेश्चंस भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा कि कैसे हमने सारा का सारा सॉल्यूशन किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक और इंटेक्स्ट क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ, साथ ही साथ बहुत जल्द हम एक्सरसाइज के भी सॉल्यूशन करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहो। All the very best for your upcoming examination.